नमस्कार सभी भाई मेरा राम राम तो यह जो आप साइड में वीडियो देख रहे हैं यह एनस 24 गौतम बुद नगर यूपी की वीडियो है और देश के हालात जो चल रहे हैं इसको हम बोलते हैं Exodus मतलब लाज इसके पर जब लोग एक सिटी से अपने गाउं के तरफ या एक क situation बन चली है रीजन कोरोना वायरस तो जो मीडिया दिखा रही है मीडिया दिन में कवरेज करती है तो मैं बता दूं मैं उत्तर देश पुलिस में एक कॉंस्टेवल के रूप में सर्विस दे रहा हूं और आज की डेट में बहुत इसेंसिल सर्विस के रूप में निकलकर सा अगर पिंचर वाला बंद हो जायागा तो यह सारी एंबुलेंस वगेरा और जो इनमें खराबी आ जाती है मेकैनिक तो कहीं कहीं जाके पुलिस शॉप ओपन करा देते हैं तो यह भी इसेंसिल सर्विसेज हैं और बाकी रासन मिल्क होकर्स जो होते हैं सबजी बेशते हैं वह भी इसेंसल सर्विसेज हैं तो यह वीडियो कंटीन्यू चलती रहेगी साइड में क्योंकि यह कंटीन्यू मैंने शूट किया है नाइट दस बजे के बाद किये वीडियो है और एस प्लिसमेन हमारी ड्यूटी है कि जो मोदी जी ने कहा है मर्चेंसी में कि कोई भी अपने घर से बाहर ना निकले क्योंकि आपके घर से निकला एक कदम इन्वाइट करता है आपके घर के लिए आपके फैमिली के लिए आपके महले के लिए को बट अभी कुछ दिनों से एक वीडियो वाइरल हो रही है जिसमें क्या दिखा रहे हैं कि दूद के टेंकर में ल यह कोई भी नहीं दिखा रहा है एक्चुल में हम नाइट में या पूरा जो भी हमारा ड्यूटी टाइम होता है उसमें चेक कर रहे हैं कौन लोग बाहर निकल रहा है कौन लोग नहीं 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 लेकिन हम भी चाहते हैं कि अपना देश सुरक्षित रहे और हमें रियल्टी क्रीघी यह है कि हमें खुद नहीं पता एज़े पुलिस कंस्टेवल की हम भी सुरक्षित हैं या नहीं क्योंकि जो फैसिलिटी इस एक कोरोणा से जो खत्रा है जिसको खत्रा अर डेंजर है उसको होनी चाहिए वो पुलिस पास हैं नहीं है बेर अट बने हुए हैं पुलि बैरक के सिच्वेशन्स क्या हैं पिछले 70 साल में किसी ने नहीं देखा है एक न्यूज 18 पर आते हैं मिताब अगनी उत्री विचारे बहुत कुछ बोलते हैं इसके बारे में लेकिन किसी नहीं सुना लेकिन आज के हालात बता रहे हैं कि यह सुनना कितना जरूरी था क्योंकि कि अगर एक पुलिस वाले को कोई नहीं बचेगा इतना सिनिटाइज बैरक नहीं है बहुत बुरी हालत है जुग्जवपडी की तरह बैरक की हालत होती है और ऐसे इसप्रेड होगा वहां पर और अगर पुलिस के हालात ऐसे हो गए तो बाकी पुलिस वाले डर जाएंगे वो ड्यूटी पर जाने से कत्राएंगे और पुलिस अगर ड्यूटी पर नहीं आई तो क्राइम क्रिमिनल्स बाहर आ जाएंगे जो भूख से मर रहे हैं लोग वह बहुत सुक्री आदा करता हूं कि जो मद्यारी मजदूरी वाले लोग हैं वो बिचारे ऐसे पैदल चलकर इनको तीन दिन भी खाना नहीं खिला पाए उन्होंने कह दिया वह यह काम नहीं है आपने घर जा रहे हैं वरना यह एक यह समान मान लीजिए क्योंकि इतनी तदात में फूर्स एविलेवल नहीं है लेकिन कानून को और भारत को सरोव पर रखते हैं विचारे अपने घरों के तरफ सांती से जा रहे हैं ना खाने को है ना पीने को है अब सभी लोग इनको खत्रा बता रहे हैं यह बताईए कोरोना से तो साथ दिन में मरता है तो क्या जो इनके बच्चे हैं जो लेडी चल रही है हाथ में बच्चे लेकर तीन साल का बच्चा है दो दिन का बच्च क्या इतने resources available हैं कि सबको खाना सबको पानी क्योंकि नौयडा गुड़गाउं दिल्ली के ऐसी हालत है वहाँ पे ऐसा नहीं है कि नल में आता लगाया और पानी बाहरा आगा जमीन से वहाँ तो water supply होता है और water supply किसको होगा जो payment करेगा payment के लिए पैसा है नहीं तो ये बंदे करें तो करें क्या किसी के पास इसका solution नहीं है लोग और मेरा विनम निवेदन है जो पुलिस वाले जो नए बैच वाले हैं वो जालतर मेरी वीडियो को देखते हैं वो ये देखें कि लापरवाह लोगों पर ही लठ बजाएं ऐसा नहीं है कि किसी को आप पकड सब यह जाए हैं कि कुछ इतने मजबूर हैं कि वह पूरोम से नहीं तो भूख से मर जाएंगे प्यास से मर जाएंगे और अगर फुलिस पर था Chief Caroline उस लेवल पे डवल नहीं हुआ यह सब जान रहे हैं क्यों डवल नहीं हुआ हैं उसका बहुत सारा सब्सभी आए किसी भी एलेक्षन में डिवेट नहीं हुआ हमेशा टीवी बेठा के डिवेट करना सुरू करते हैं कॉंग्रेस न क्या किया बीजेपी वाले कहते हैं उसने क्या किया अभे पिसी ने यह बताया तुम क्या करोगे मैं यहाँ पर नाम नहीं लूगा किसी का भी सब एक दूसरे को लगे पड़े हैं वह दूसरे को बिलेम कर रहा है तो उस वज़े से हमारा कंट्री डवलप नहीं हो पाया मैं इसमें डिटेल में जाओंगो सब को पता हुआ है लेकिन आज के हालात यह हैं यह लोग मैं आपको रात की स्टोरी बताता हूं गात में कौन-कौन एक इंडि वैसे ही एक इनोबा में पांच बंदे आये मैंने उनसे पूचा तुम क्यों जा रहे हो तो उन्होंने दिखाया कि यह सब खाना रखा हुआ है और जो गरीब लोग है उन्हें हम खाना बाटने जा रहे हैं तो भाई साब जवाब नी था मेरे पास थैंक यू के सिवा थैंक में कम्यूनिटे से भार जाएंगे तो इंफेक्शन का खत्रा है और सारे के सारे मारे जाएंगे और अंदर रहेंगे तो खाना कहां से आएगा क्योंकि काम नहीं है तो पैसा नहीं है पैसा नहीं है तो खाना नहीं है क्योंकि जो एक्चुल रेट है उससे भी ज्यादा रे हो रहे हो हैं जो कहने पारे हैं तो यह हालाSpace हैं लोग रात को departure एंगार। और हम को जाने से नहीं रोग पारे क्योंकि दोनों ही case में हम película ने को भंचाना उइस हम भी बचाना भा ना गरना से ना ना नीए हैं then तो यह देखिए कि मजबूर मापिट जाए ज़ो बंदा अपने आपको बचा रहा है भूख से बचा रहा है को रोना से बचा रहा है और जो ला परवा यह के सब कुछ होते हुए भी ये देखने निकल रहा है कि बाहर सड़कों पर क्या माहौल है कौन कैसे जा रहा है और इस तरीके से जो निकल रहा हूँ साब्धान रहे उसके लिए पिरसासन बहुत सकत है आप पूरे देश के लिए खत्रा बने होने इस टाइम पर बिना वज़े घ लेकिन मजबूरन हमें जाना पड़ता सब लोगों से बात करनी पड़ती है सब को टोकना पड़ता तो सबसे जादा खत्रा हमें अपने अंदर है कि हम अपनी फैमिली में यह वारस लेकर ना जाए उसके बावजूद भी जा रहे हैं देश के लिए हैं मर जाएंगे को कल को कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आज करना आंए ऐसा नहीं है कि हम एपसेंट हो जाएं जॉब से करना है देश के लिए मरना है इससे अच्छा मुखा भी नहीं मरने का तो आप एक balance maintain करके रखना एक ऐसी आगे जाके management बनाना कि आगे जाके ऐसी भुक्मरी पैदा ना हो किसी ऐसी disease के वज़े से और hospitals, facilities यह ज़्यादा अच्छी हो या ज़्यादा मात्रा में हो और पुलिस के लिए कम सकम इतना तो हो आदमी साफ सफाई में रह सके इस तरीके से इस बीम कि जो डॉक्टर थी वो आई उन्होंने आके कहा कि एक गरीव था उसको 500 रुपे उन्होंने दे दिये और वो उससे inquiry कर रही थी कि जब लोगों का निकलना allowed नहीं है तो तुम अपने घर में क्यों नहीं जा रहे हो तो उसने जवाब दिया मेडम मेरा तो घरी नहीं है मेरा कोई ठीकान आई नहीं है तो मेडम ने उसको 500 रुपे दी फिर मेडम 500 रुपे लेकर हमारी तरफ आई कि मैं ज्यादा तो आपके लिए कुछ नहीं कर सकते हूं लेकिन ये आप मेरी तरफ से एक हैल्प टक लीजिए तो मैंने उनसे हाथ जड़कर कहा मेडम ये हैल्प हम इ मैंने के लगा पता नहीं कहां टूटूंगी मैंने मेडम ने वह 500 रुपे वे से दी इट वाज वेरी गूड इस्टैप और एक लड़की वैगेनार में आई थी और वह भी खाना देने के लिए भूम रही थी जो ये बंदे एक्सुडस में चल रहे हैं इनको भी पानी दू सब्सक्राइब करते हैं अगर कुछ मदद नहीं कर सकते तो प्लीज सांती से बढ़ जाई और मदद कर सकते हैं तो आपका बहुत-बहुत धन्यवाद और मेरी जो मेरे जो व्यूवर्स हैं उनमें अगर कोई प्लिस कॉंस्टेबल हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है अगर वीडियो बनाने के लिए हीरो किरी करने के लिए आप कुछ कर रहे हैं तो वैसा करना छोड़ दीजिए यह दीखिए इस विधार रीएल में इतनी ओकातनी है हमारी कि जो भार से बन्दा चलके आ रहा सीनिकल चेक अपप करें सब बंदों को उसको दसके घरि बेगे तो वह प्लायाali यह इतनी सहरों की हमारी आउकात नहीं है कि इतने लार्ज स्केल जनता हो तीन दिन में वह पाल पाए तीन तीन दिन के अंदर ही लोग अपने घर की तरफ प्लायन कर रहे हैं तो कम कहना ज्यादा सुनना फिर भी बहुत ज्यादा बुल गया है समझदार है लोग आप सब्जी वाले को पिंचर वाले को और यह जो होकर्स हैं इनको ना सताइए और रात में जो लोग प्लायन कर रहे हैं सिटी से उसके तरफ उनको ना सताइए क्योंकि उनके पास अंसादन नहीं है और मैंने देख रहा हूं कि चप्पे चप्पे प्र प् सही डेटा पर फोकस करिए और सही सिचुएशन पर फोकस करिए इस से कोरोना से सबक ले देश और आगे ड़लपमेंट की तरफ ध्यान ले यह हिंदू है यह मुसल्मान नहीं है तो यह बिहारी है यह बंगाली है यह महराश्ट्री है यह सब छोड़के अपनी देश को आग बस इसके साथ समात करना चाहूंगा और यह वीडियो मैं कंटीनी हूं अगर चलाता रहता मैं एक घंटे का सफर तया करता हूं डेली एक घंटे यह बंदे की चैन टूटेगी नहीं पूरे रोड़ पे विचारे पैदल फुल फैमिली के साथ बच्चा यहां पे रहता में ऌशने कर पहूंची जाएंगा, तो क्या करना है क्या नहीं नहीं करना यह, बहुत ही complicated है,बट please कि अगर मदद कर सकते हैं करिए मदध नहीं कर सकते तो अपने फ colonial और कोई मदद करना चाहता है तो पुलिस को इतनी सी मदद है पानी की बोटल ले कि अगर प्ली स्घ्तरा पे time टो आप दे लिए इससे ज्यादा पुलिस को और आपकी कोई मतनी चाहिए और जो सक्सम लोग हैं उनकी बात कर रहा हूं जो सक्सम नहीं है वो अपने घर पर रहा कर देश भक्ति कर सकते हैं बदबद धन्यवाद जैन फ्रेंट